जी हां आप देखर रोहिलो जी और राष्ट्रिये केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स लिमिटेड अगॉर्मेंट अफ इंडर टेकिंग जो एक मिनी रतना कमपणी है इसके अंदर एक ग्रिकल्चर ग्रेजुट्स के लिए एक सुनहरा उसर आया है और इसका सेलेरी पैकेज भी अच्छा है जानेंगे इसको अच्छे से और कम्प्लिट डिटेल में देखेंगे अगर आप इस चैनल पर नए है और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि रिसेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें और बहुत ही मेहनत से और बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपकी लिए मैं लेकर आता हूँ तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो आईए आगे देखते हैं सबसे पहले आप यह देखिए इसका एडविटीजमेंट नंबर कि एडविटी नंबर दिया जाता है चली अब बात करते हैं पार्टिकुलर एक एक पोस्ट की तो यह आप देख सकते हैं पोस्ट कोड इधर लिखा हुआ है उसके बाद नेम आप दो पोस्ट डिसिप्लेन नंबर ओव सीट्स कितने हैं वगेंश कितने हैं और क्रेटेगरी वाइज सीट क क्वालिफिकेशन उसके बाद यह है आपका कि एजिकेशनल क्वालिफिकेशन और एक्स्पिरेंस जो कुछ भी होगा यहां पे सो करेगा तो मैनेजमेंट ट्रेनी केमिकल देखिए यह सारे बिटेक के लिए है तो यह अग्रिकल्चर ग्रिजुट्स के लिए नहीं है जिसन उसके बाद आगे का जो पोश्ट है यह आप देख सकते हैं Os好像 के दि गने ऊनिंटेक Çाहिए मतलब मैकसिमिमम पोश्ट इसमें जो है वो वीटेक वालों के लिए है भी बिटेक बिएस इंजिनेरिंग यह सबृष्ष के लिए है जो व्राइन्ग्र अजिच के लिए जो एडिटी से रिक उनाईज साइंस या इंजिनेरिंग आग्रिकल्टर घ्रोजेशन मिनिमिमम occasions का होना चाहिए Agriculture graduates, क्या सकते हैं आप Agriculture graduation Engineering या Agriculture graduation 3 या 4 years 4 years का होना चाहिए Degree उसके बाद आगे उसके साथ क्या चाहिए इन में से कोई भी एक Degree आपके पास होना चाहिए BScg के साथ में कौन-कौन सा Degree होना चाहिए कोई भी एक होना चाहिए मार्केटिंग स्पेशलाइस्ट में या आपका MBA होना चाहिए MBA ABM में एगरी बिज्नस मैनेस्मेंट में मिनियों में 60% मार्क्स चाहिए इसके लिए तो यह एक अच्छा पोस्ट है इवन पोस्ट जो है इसकी सेलेरी भी अच्छी है इसका बेसिक आपको मिलेगा पर मंत सिर्फ बेसिक है इसके उपर जो भी कुछ जुड़ता है चलिए तो यह है इसमें एक्सप्रियेंस आपको चाहिए मिनिमम्म टू यर्सेल्स और मार्केटिंग देखिए इस नोटिफिकेशन में एक एक चीज़ को ध्यान से देखना है इसमें बेसी एजी पर चाहिए म अन्रिजर्ट के लिए बाकी कर्टेगरी वाइज जो छूट रहता है वो तो हैं ही उसके बाद या उतना होने के बाद या तो आपके पास और में जो कालिफिकेशन लिखा हुआ है ये आप देखिए इसमें से या तो फूल टाइम यूजसी रिकॉंगनाइस्ट एग्रिकल्चर ग्रिजिशन डिग्री फोर मिनिमम् फोर यर्स वाला होना चाहिए वही बेसी अग्रिकल्चर सिंपल कह सकते हैं और फूल टाइम पीजी डिग्री इन एमसी ऑफ टू यर्स डूरेशन इन एग्रिकल्चर यह होना चाहिए तो यह है इसका क्वालिफिकेशन इस पोस्ट के लिए बहुत अच्छा पोस्ट है आप चाहें तो इसके लिए अपलाइक कर सकत हैं और जल्दी करें इसका लाज्ट डेट भी कम है बचा हुआ है उसके बाद फाइनली एक पोस्ट यहां पर आता है यो में यह पोस्ट कोड है असिस्टेंट ऑफिसर मार्केटिंग ग्रेड यो इसमें टोडल 14 सीट है क्वालिफिकेशन जो है वो एक्रिकल्चर होना चाह इसमें मिनमों यह ध्यान देने योग्यवात है इसमें मिनिमों फूर एर्स का आपके पास वर्क एक्स्पिरेंस होना चाहिए एक ग्रो सेक्टर में में आग्रो रिलेट इंडिस्ट्री आफटर ग्रेजिवेशन qualification period of trainee will not be content in the requisite experience period मतलब अगर आप trainee में है तो वो period count नहीं होगा 4 साल का minimum work experience आपके पास होना चाहिए मतलब BSC AG तो होना ही चाहिए उसके बाद 4 years का आपके पास work experience होना चाहिए यह important है इस post को fill up करने के लिए उसे पहले वाला जो था वो भी मैंने बताया उसके बाद बाकी जितने भी post हैं वो सारे others के लिए है मैं उसको ज्यादा discuss नहीं करूँगा क्योंकि especially agriculture वालों के लिए यह video बनाया जारा है तो इसमें ITI वागेरा जो भी other other post है इन सब के लिए जो लोग बिटेक किये होगे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं चलिए important बात और करेंगे इसमें salary आपको क्या मिलने वाली है qualification की बात कर ली मैंने कि किस post के लिए कौन से qualification चाहिए उसके बाद आईए देखते हैं application fees application fees बाकी जितने भी post हैं इसमें वो सारे के लिए application fee 1000 रुपया है आप देख सकते हैं उसमें भी आपका bank का चार्ज है वो एड होगा फिर GST एड होगा तो 1100 रुपया के असपास आपका जा सकता है bank charge जोड कर उसके बाद GST लेकर और अधर जो workers post के लिए उसके लिए 700 रुपया है यह जो 1000 रुपया है यह जेनरल OBC और EWS के लिए है बाकी SCST और PW मतलब हैंडिकैप और एक सर्विसमन वगेरे के लिए exempted है उनको कोई पैसा नहीं देना है कोई application fee नहीं देना है तो यह है मैंने देखा उसके बाद salary structure की बात करें management trainee के लिए देखिए आपको इनिसे लिए 30,000 पर मिलेगा अगर किसी farm पर आपको दे दिया जाता है तो अगर ट्रॉंबे या थाल में आपको पोस्टिंग होती है तो वहां पे commendation भी दिया जाएगा आपको 30,000 पर salary दिया जाएगी आज पर रूल जो इसका है और अगर अधर जगह पर आपको दिया जाता है तो allowances आपको 25,000 दिया जाएगा तो यह आप अच्छा कासा इसमें salary पा सकते हैं उसके बाद main important point जो है इसमें यह आपको जाना ज़रूरी है इसमें जो है एक लाख रूपया का bond है और bond क्या है एक साल training period प्लस तीन साल service इसको देना है मतलब चार साल का bond period है उसमें भी एक लाख रूपया जो है आपका वो यह खुद काटेगी 8000 रुपया पर मन्त आपके salary से काटते जाएगा starting first 10 months में उसके बाद 10,000 रुपया आपका काटेगा last two months में तो इस तरह से करके यह आपका चार साल में पैसा काटेगा चार साल के बीच में अगर आप कभी छोड़ कर जाते हैं यह देखें important है चार साल के बीच में आप अगर कभी छोड़ कर जाते हैं तो आप जितना साल service किये हैं और जितना पैसा आपसे यह काटा है वो deduct करके जितना remaining होगा एक लाख रुपया में से वो आपसे लेगा और आपको release कर देगा अगर आपने चार साल पूरा काम किया चार साल के बाद छोड़ते तो एक लाख 15.000 आपको मिलेगा जबकि कटध आपका एक लाख रुपया 15.000 आपको interest देगी बाकी others के लिए जो है मैंने बताया कि चार सा पोस्ट के लिए जो मैंने बताया बीसी अग्री कल्चर प्लस चार साल का वर्क एक्सप्रियंस होना चाहिए अग्रो इंडर्स्ट्रीज में उसमें आपको 53,000 एप्रॉक्स सैलरी मिलेगा इसमें कोई ट्रेनी पिरेड नहीं है डिरेक्ट आपको कुछ इंपॉर्टन नहीं है जो इंपॉर्टन था मैंने आपको सारा बता दिया है कि लास्ट इसमें अब देखे सबसे लास्ट में यह पॉइंट लिखा है इसलिए मैं लास्ट में भी बता रहा हूं कि केंडिडेट्स जो अपलाई कर सकते हैं 29 जून से 15 जुलाई साम पाच बज़े तक साम पाच बज़े तक यह अपलाई कर सकते हैं 15 जुलाई लास्ट डेट है इसका तो जितना जल्दी हो सकता है अगर आप इसके लिए इलिजिबल है तो अपलाई कर दें यह एक्चुली आया था बहुत पहले ही मैं इसको थोड़ा लेट्स अपडेट कर रहा हूं तो यह था इस वीडियो के बारे में कंप्लीट डिटेल मैं आसा करते हैं आप इस तरह के अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स पर टुड़े बाबाई